Hello friends, नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Tricky Mart। एंड फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं Summit Securities Ltd के बारे में। फ्रेंड्स, इसकी अगर हम बुक वैल्यू पर शेयर की बात करें तो उसका प्राइस जो है around book value per share around 4500 से ज़्यादा जो है इसका बुक वैल्यू पर शेयर है। लेकिन अभी अगर इस स्टॉक के करंट मार्केट प्राइस देखेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है अराउंड सात सौ अड़सठ रुपये के आसपास जो ये फिलहाल ट्रेड कर रहा है। तो क्या आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? आखिर ये आने वाले दिनों में आपको कितना रिटर्न दे सकते हैं? क्या आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए नहीं? रिस्की है नहीं? फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है या नहीं? ये सारी बातें मैं इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हैं तो। So let's start the video friends, बिना लेट किए। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर subscribe कीजिएगा और साथ ही साथ घंटी के बेल आइकन को भी जरूर हिट करिएगा ताकि, ताकि आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव एंड इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलते रहें। इसके अलावा अगर अभी तक आप हमारे Telegram चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जाकर के फटाफट से जुड़ जाइए ताकि आपको latest update time to time मिलते रहें। So friends, as you can see, अगर हम इसके वन मंथ के रिटर्न्स की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है अराउंड पंद्रह परसेंट का रिटर्न्स। चलिए ठीक है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब आप सिक्स मंथ में आते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सिर्फ और सिर्फ one point three eight percent का रिटर्न्स। ठीक है, सिक्स मंथ तो ठीक है, अब वन ईयर की बात कर लेते हैं। वन ईयर में यहाँ पर जो आपको अराउंड थर्टी थ्री परसेंट का रिटर्न्स देखने को मिल रहा है। अब अगर हम इसकी फाइव ईयर्स की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ सेवेंटी सेवन परसेंट का जो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको रिटर्न्स देखने को मिल रहा है। अगर हम इसके फाइव ईयर्स का चार्ट पैटर्न देखें फ्रेंड्स तो किसी भी लेवल पे जो है कांस्टेंट हमें नहीं देखने को मिल रहा है, बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएटेड है ये। अगर आप देखें तो फिलहाल ये ऊपर गया था, फिलहाल तो नहीं, बट 2018 में जो है ऊपर बहुत ऊपर गया, फिर अचानक से धड़ाम से नीचे गिर गया। फिर देखते हैं देखते जो है बहुत नीचे तक गया, अराउंड 2020 में जो है अराउंड तीन सौ बीस रुपये के आसपास ट्रेड करने लगा। एंड इसके बाद अगर आप देखेंगे तो धीरे धीरे जो है ये थोड़ा बहुत ऊपर आने लगा। लेकिन उसके बाद हम अगर मैक्स पर आते हैं तो यहाँ पर आपको फ्रेंड्स इमेज कुछ और देखने को मिलेगा। कंपनी दो हज़ार, दैट मीन सॉरी फ्रेंड्स, मैं आपको डेट दिखाना चाहूँगा, 99 में मार्केट में लिस्ट हुई थी। एंड उसके बाद अगर आप देखोगे तो कब ये ऊपर आया था, अराउंड 2006 में तीन सौ चौदह रुपये के आसपास जो है कंपनी ट्रेड कर रही थी। 2006 में फिर से गिर करके अराउंड छः सात आठ रुपये के आसपास ट्रेड कर रही थी। एंड इसके बाद जैसे कि आप देखते हैं अचानक से इसमें पंप होते हुए आपको देखने को मिल रहा है, दैट मीन्स कि ऑपरेटर्स के द्वारा इसे हैंडल किया गया एंड ऑपरेटर्स ने इसे जो है पंप करवाया एंड ऊपर ऊपर चला गया कंपनी। उसके बाद फिर से देख सकते हैं यहाँ पर फिर से जो है यहाँ पर ऊपर जाते हुए देखने को मिल रहा है, बहुत ऊपर गया, अराउंड कितने हज़ार रुपये तक, अराउंड हज़ार ग्यारह सौ रुपये तक जो है ये चला गया था। एंड उसके बाद अगर आप देखोगे फिलहाल जो है ये चार सौ पाँच सौ के आसपास ट्रेड करता है एंड आज सात सौ अड़सठ के आसपास जो ये कंपनी फिलहाल ट्रेड कर रही है। ठीक है, इसके हम fifty two weeks lowest and highest की बात करें तो जैसा कि आप देख सकते हैं चार सौ पचहत्तर के आसपास जो इसका fifty two weeks lowest and highest की बात करें तो आठ सौ चौहत्तर रुपये के आसपास जो है इसका fifty two weeks highest price है। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर हम इसकी मार्केट कैप की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अराउंड आठ सौ चालीस करोड़ का जो है फ्रेंड्स इसका मार्केट कैप है, दैट मीन्स बिलो वन थाउजेंड करोड़ का जो इसका मार्केट कैप। क्या है इसकी मार्केट कैप स्ट्रॉन्ग है या फिर बहुत अच्छी है? नो, नहीं, इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। चलिए हम इसके नंबर्स देख लेते हैं एंड बहुत सारे डिटेल्स भी देख लेते हैं। सो, सबसे पहले हम देख लेते हैं फ्रेंड्स वॉल्यूम, कितने लोगों तक जो है ये, फिर कितने कितने लोग इसमें ट्रेड कर रहे हैं। अगर आप देखें तो अराउंड सेवेंटी थाउजेंड के आसपास जो है लोग यहाँ पर ट्रेड कर रहे हैं, बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। इसके अलावा हम देखें फ्रेंड्स इसकी बुक वैल्यू पर शेयर, जैसा कि मैंने आपको दिखाया, जैसा कि मैं आपको बार बार बोल रहा था, four thousand and five hundred rupees जो है फ्रेंड्स इसका बुक वैल्यू पर शेयर है। And P V as per that zero point one seven जो इसका पी वी रेशियो है, ठीक है। अगर हम इसकी पी रेशियो की बात करें तो आप देख सकते हैं fifty three point two eight है एंड इसका सेक्टर पी के अलावा इस कंपनी का अपना जो पी है वो अराउंड फोर्टीन पॉइंट जीरो सिक्स है, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स हम इस कंपनी का फाइनेंशियल नंबर देख लेते हैं। अगर हम इस कंपनी के रेवेन्यू की बात करें तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स लास्ट फाइव ईयर्स का रिकॉर्ड हम फिलहाल यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। एंड अगर हम इसकी 2017 की बात करें तो अराउंड फाइव करोड़ की जो है इनकी सेल्स हुई थी। 2018 में बहुत ही अच्छा सेल हुआ था, अराउंड 141 करोड़ का जो इनका 2018 में सेल्स हुआ था। उसके बाद वाले ईयर में अगर आप देखेंगे तो अराउंड 113 करोड़ का सेल्स हुआ था, दैट मीन्स डाउन नीचे आपको आते हुए देखने को मिला। एंड 2020 में अराउंड 81 करोड़ का सेल्स हुआ था। एंड 2021 में अराउंड 28 करोड़ का जो है इनका सेल्स हुआ था। दैट मीन्स कि अगर आप देखें यहाँ पर तो जो आपको देखने को मिलेगा लास्ट फोर ईयर से जो है बहुत ही स्पीडीली जो है नीचे आते हुए आपको इसके सेल्स देखने को मिल रहे हैं। चलिए हम इस कंपनी का नेट प्रॉफिट देख लेते हैं। अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो सेम थिंग फ्रेंड्स, अगर आप देखें 2017 में अराउंड सिक्स करोड़ की नेट प्रॉफिट थी एंड उसके बाद अगर आप देखोगे तो ईयर ऑन ईयर से जो है यहाँ पर आपको नेट प्रॉफिट में भी डाउनफॉल आते हुए देखने को मिल रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, अराउंड 2021 में अराउंड एट्टी करोड़ एटीन अठारह करोड़ का जो है इनका नेट प्रॉफिट था। रेवेन्यू था कितना, around 28 crore and net profit around 18 crore, ठीक है। अर्निंग पर शेयर करके बात करें तो 2021 में अराउंड 16.79 के आसपास, लेकिन 2020 में अराउंड 66.09 के आसपास जो है इनका अर्निंग पर शेयर था। चलिए फ्रेंड्स अब हम इस कंपनी के रिजर्व एंड सरप्लस देख लेते हैं। अगर हम इस कंपनी के रिजर्व एंड सरप्लस की बात करें तो जैसा कि आप देख सकते हैं 2021 में इनके पास reserve and surplus around two thousand and two hundred and thirty four crore की जो है इनके पास रिजर्व एंड सरप्लस थी। अगर हिसाब से देखा जाए तो जी हाँ, इनका रिजर्व एंड सरप्लस जो है आपको बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। क्या कंपनी ने लॉन्ग टर्म बोरोविंग ली थी? आइए देख लें। तो फ्रेंड्स किसी टाइप की कोई भी कंपनी कोई भी बोरोविंग जो है लॉन्ग टर्म बोरोविंग कंपनी ने नहीं ली है। क्या कंपनी ने शॉर्ट टर्म बोरोविंग ली है? नहीं फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है कंपनी ने अगेंस्ट किसी टाइप का कोई भी शॉर्ट टर्म बोरोविंग नहीं लिया है। बहुत अच्छी बात है। क्या कंपनी के पास कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है? आइए देख लेते हैं। तो जी हाँ friends, around two point seven two crore का जो है इनके पास कैश एंड कैश इक्विवेलेंट आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये तो थे फ्रेंड्स इनके financial number and balance sheet. Balance sheet में आपको देखने को मिल रहा है कंपनी ने जो है किसी टाइप का कोई भी लोन नहीं लिया है एंड बैलेंस शीट में रिजर्व एंड सरप्लस भी आपको अच्छा खासा देखने को मिल रहा है एंड कैश भी जो है थोड़ा बहुत है अराउंड टू पॉइंट टू करोड़ के आसपास है, सिर्फ और सिर्फ टू करोड़ के आसपास है कंपनी के पास reserve and sorry cash and cash equivalent देखने को मिल रहा है। इसके अलावा रेवेन्यू एंड नेट प्रॉफिट में बहुत ही जो है आपको डाउनफॉल होते हुए देखने को मिल रहा है। चलिए हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। अगर हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें फ्रेंड्स, तो जैसा कि आप देख सकते हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पर अराउंड 74.65 है, बहुत अच्छी बात है। पब्लिक की होल्डिंग अगर बात करें तो अराउंड 24% के आसपास जो है पब्लिक की होल्डिंग है। यहाँ पर F I S and D I S भी हैं, लेकिन बहुत ही छोटे नंबर में अराउंड 0.94% के आसपास जो है यहाँ पर कौन है, F I I sorry D I S है एंड 0.48% जो है डी I S है। दैट मीन्स ये बहुत ही छोटा सा परसेंटेज जो है F I S and D I S ने होल्ड किया है। क्या कंपनी के शेयर होल्डिंग that means कि प्रमोटर्स की होल्डिंग प्लेज में है? जैसा कि आप देखते हैं किसी कि कोई भी कोई भी शेयर जो है प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पर आपको प्लेज नहीं देखने को मिल रही है। पब्लिक की होल्डिंग की बात करें तो यहाँ जो है पब्लिक की होल्डिंग में आपको ग्रोथ होते हुए देखने को मिल रहा है। 22.3% था 2020 के दिसंबर में एंड 23.93 हो गया 2021 के दिसंबर क्वार्टर में। आइए हम यहाँ पर अबाउट द कंपनी देख लेते हैं। Summit Securities Limited is an India based company. The company is an non-banking financial, that means कि NBFC है, that no the company is primarily engaged in investment in securities. The company's income is mainly derived from the dividend on investment held by the Summit Securities. तो इनका मेन आपने देख लिया, कंपनी का जो मेन इनकम है कहाँ से आता है, dividend from the dividend on investment held by it. जैसा कि आप देख सकते हैं Summit Securities Limited finance investment sector की जो है ये कंपनी है, ठीक है। तो हमने जहाँ तक देखा ये कंपनी फिलहाल 766 में ट्रेड कर रही है, लेकिन बुक वैल्यू पर शेयर अराउंड 4500 के आसपास है। बट ये तो अच्छी बात है, लेकिन इसके अलावा अगर आप इसके सेल्स एंड नेट प्रॉफिट देखेंगे तो आपको ईयर ऑन ईयर में जो है डाउनफॉल होते हुए आपको देखने को मिल रहा है। एंड इसके अलावा जब हम इस कंपनी का 5 इयर्स का भी चार्ट रिकॉर्ड देखते हैं तो आपको देखने को मिलेगा कुछ खास रिटर्न्स यहाँ पर आपको नहीं देखने को मिल रहे हैं। इवन 1 ईयर की बात करें तो अराउंड 33% का। अच्छी अच्छी कंपनीज में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं 5 इयर्स के लिए तो आपको मोर देन 100% का जो है चांसेस होता है रिटर्न्स मिलने का, ठीक है। यहाँ अगर आप देखिए 1 ईयर में तो अराउंड 33% एंड 6 मंथ में अगर देखें तो सिर्फ और सिर्फ 1.38% का रिटर्न है। सो, मैं इस वीडियो में अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताना चाहूँगा कि अगर मुझे कोई पूछे कि क्या आप ऐसे कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करना चाहोगे तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू यही रहेगा कि no, I don't want to invest in that company, because यहाँ कुछ खास हमें ग्रोथ देखने को नहीं मिल रही है इस कंपनी में, और जिस कंपनी में कुछ खास ग्रोथ ना हो वहाँ पर पैसा लगाना मतलब होता है कि जस्ट सेविंग बैंक में पैसा रखना, ठीक है। उसी प्रकार की जो है ये है। और सेविंग बैंक में तो चलिए आपका पैसा सेव भी रहता है, 3% का आपको रिटर्न मिल जाता है। यहाँ जो है आपको मे भी थोड़ा बहुत रिटर्न मिलेगा, लेकिन सेफ तो नहीं रहेगा, क्योंकि कब मार्केट नीचे आ जाए कब मार्केट ऊपर जाए इसका कोई भी सिक्योरिटी नहीं होता है। मार्केट की तो अलग बात है, लेकिन Summit Securities Ltd की अगर बात करें तो ये बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएटेड है। जैसा कि आप देख सकते हैं हाईएस्ट गया था 811 के आसपास, फिर से गिर करके जो है अराउंड ये 600 के आसपास चला गया। तो बहुत सारे लोगों ने जो यहाँ पर सेल किया होगा, फिर से स्टॉक ऊपर गया, फिर नीचे। ऐसे इनका जो है इस, इस स्टॉक में पर्टिकुलरली जो है बहुत ज़्यादा अप डाउन अप डाउन होते हुए आपको देखने को मिल रहा है। तो क्या हमें इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? फ्रेंड्स, फाइनल डिसीजन जो है आपका ही अपना होना चाहिए। मैंने आपको ओवरऑल आइडिया दे दिया, एक एनालिसिस हमने देख लिया, फंडामेंटल एनालिसिस किया, इसका हमने फाइनेंशियल नंबर देखा है, बैलेंस शीट देख लिया, साथ ही साथ शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लिया। अब फाइनल डिसीजन आपका होना चाहिए कि क्या आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं, ठीक है। बट नॉर्मली अगर बात करें तो आप जो पैसा लगाने की कोशिश कर रहे हो Summit, Summit Securities Ltd में, ये पैसा अगर आप किसी अच्छी प्लेटफॉर्म में इन्वेस्ट करते हैं, लाइक, uh, किसी और स्टॉक्स में, तो आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता था। इसके अलावा एक 12% क्लब एप्लीकेशन नाम है फ्रेंड्स, वहाँ भी अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं ना तो आपको एनुअली 12% जो है ईजीली रिटर्न मिल जाता है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं 6 मंथ में अराउंड आपको 1.38% का रिटर्न देखने को मिल रहा है। लेकिन मैं जिस एप्लीकेशन की बात कर रहा हूँ उसका नाम है 12% क्लब एंड उसे जो है भारत पे ने भी सपोर्ट किया है, भारत पे के द्वारा है फाउंडेड, बोल सकते हैं बैकबोन है भारत पे के द्वारा। उसमें अगर आप पैसे इन्वेस्ट करते हैं लेस देन 1 लाख ही आप रख सकते हैं, तो आपको जो है वहाँ पर इजीली एनुअली 12% रिटर्न मिलता है। एंड मैं उस एप्लीकेशन को last four, around last six month जो है मैं यूज कर रहा हूँ। और अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, किसी टाइप का कोई भी चार्जेस नहीं लगता है, फ्री ऑफ कॉस्ट है और आप अर्निंग कर सकते हैं पर annum 12%। So friends that's all. आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को भी जरूर subscribe कीजिएगा। सो फ्रेंड्स तब तक के लिए Jai hind, Jai Bharat and thanks for watching this video. Jai hind.